बगवान शीव जी के बारा प्रमुक जोतिर लिंगों में से चोते स्तान पर ओमकारिश्वर जोतिर लिंग मंदिर मद्यप्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी के बीच मानदाता द्वीप पर स्तित है यहाँ पर नर्मदा नदी दो भागों में बढ़कर मानदाता द्वीप का निर्मान करती है ये द्वीब करीब 4 किलोमेटर लंबा और 2 किलोमेटर चोड़ा है ये द्वीब उपर से ओमाकार का दिखाई पड़ता है इसी वज़े से इस जगे को ओमकारिश्वर के नाम से जाना जाता है और इस मंदिर में जोतिरलिंग है वो यहाँ पर पंचमुकी रूप में स्तापित है और माना जाता है कि यहाँ पर 33 करोड देवी देवताओं का वास है मान्यत अनुसार इश्वाकुवंस के राजा मानदाता ने यहाँ कठोर तपश्या की थी तब भगवान शीव ने उन्हें आशिरवात दिया और यहाँ प्रकट हुए तब इससे यहाँ भगवान शीव ओमकारिश्वर के रूप में विराजमान है ओमकारिश्वर शीवलिंग दो बागों में बटा हुआ है सबसे पहला ओमकारिश्वर और दूसरा ममलेश्वर शीवलिंग है लेकिन दोनों शीवलिंगों को एक ही शीवलिंग के रूप में माना जाता है अगर आप भी यहाँ पर आने की प्लैनिंग कर रहे हैं और ओमकारिश्वर जो तिरलिंग के दर्शन करना चाते हैं तो इस वीडियो को एंड तक सरूर देखना इस वीडियो में आपको ओमकारिश्वर के बारे में complete information और useful tips मिलने वाली है जैसे कि आप यहाँ पे कैसे आए रुकने और खानी पिने की क्या व्यवस्ता रहेगी होटल के क्या prices रहेंगे यहाँ पर गुमने फिरने के क्या क्या options रहेंगे बोटिंग के charges क्या रहेंगे यहाँ पर आने के लिए कितने दिन का tour plan करना चाहिए टोटल बजट कितना आएगा यहाँ का और मंदिर में आप जोतिर लिंग के दर्शन कैसे कर सकते हैं साथ ही यहाँ पर आपको और कौन से मंदिरों में दर्शन करने चाहिए तो यह सारी information आपको आज के इस वीडियो में मिलेगी चैनल पर आप पहली बार आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ओल पे सेट कर लीजिए तो चलिए ओमकारिश्वर जोतिर लिंग की यातरा शुरू करते हैं ओमकारिश्वर तक आप बाई बस बाई ट्रेन बाई फ्लाइट आ सकते हैं यहाँ पर बाई ट्रेन आने के लिए ओमकारिश्वर के नियरेस्ट रेलवे स्टेशन खंडवा और इन्दोर है खंडवा रेलवे स्टेशन से ओमकारेश्वर 75 किलोमेटर के डिस्टेंस पर है। खंडवा से आपको बस या टेक्सी आसानी से मिल जाती है ओमकारेश्वर के लिए। यहां से बस का किराया 100-500 रुपे तक का रहता है। और प्राइवेट टेक्सी के चार्जेस 1500-2000 रुपे त बस मिल जाती है। उज्जेन से ओमकारेश्वर 140 किलोमेटर की दूरी पर है। और 220 रुपे के किराये में बस आपको 5-6 घंटे में रास्ते के बीटिफुल वीव दिखाते हुए ओमकारेश्वर बस स्टेंड तक ले आती है। वहीं इंदोर से आपको ओमकारेश्वर जाने के बीच में रहेंगे। और अगर आप बाई फ्लाइट आने का उप्शन लेते हैं तो यहां से नियरेश्ट एरपोर्ट इंदोर में है देवी अहिल्याबाई होलकर इंटरनेश्वर एरपोर्ट। वहां से आप सेम वे में ओमकारेश्वर तक आ जाएंगे। प्लानी से यहां तक आ सकते हैं और उज्जेन से ओमकारेश्वर रोड की कंडिशन भी काफी अच्छी है। काफी लोग उज्जेन में एक दिन का ट्रिप प्लान करते हैं। उज्जेन और इंदोर से एक दिन के लिए बस मिल जाती है जिसमें बस आपको सुबह लेकर जाती है और शाम को वापस छोड़ देती है और अगर आप इन केस यहां पर रुखना चाते हैं तो उमकारेश्वर पहुचने के बाद यहां पर स्टे करने के लिए आपको प्राइवेट होटेल, गेस्ट हाउस, धरमशालाई मिल जाती है जिनमें आप सस्ते में स्टे ले सकते है यहां पर धरमशाला के फेर 300 से 500 रुपे है, गेस्ट हाउस के चार्जिस नोन AC रूम के 500 से 900 रुपे है और AC रूम के 1000 से 2000 रुपे है, वही प्राइवेट होटेल में अगर आप स्टे लेते हैं तो उसके चार्जिस 700 से 1000 रुपे तक देने होते हैं, इन में से आप अपने ब बोट के तुरू उस पार जा सकते हैं, जिसके लिए आपको शेरिंग बोट का 50 रुपेज चार्ज देना होता है, बोट आपको सिर्फ नदी पार करवाएगी और घाट के किनारे छोड़ देगी, सेकंड ओप्शन है, आप यहां से होकर इस ब्रीज को क्रोस करके मंदिर तक महाकालेशवर, तीसरी मंजिल पर सिद्धनात महादेव, चोथी पर गुप्तेशवर महादेव और पाँचवी मंजिल पर राजेशवर महादेव मंदिर श्तित है, मंदिर में दर्शनों के लिए आने से पहले, आप ओमकारेशवर मार्केट में महादेव जी को चड़ाने क पूजन समगरी भी लेकर आ सकते हैं लेकिन शाम चार बजे के बाद पूजा समगरी जल, बेल, पत्र, फूल, नारियल चड़ाना मना है तो आप इस बात का ख्याल रखे चार बजे के बाद आप दर्शनों के लिए आए तो पूजा समगरी ना खरीदे मंदिर में दर्शन करन का समय सुबह 5 बजे से रात के 9 बजे तक रहता है अगर आप यहाँ पर पीक सीजन यानी श्रावन मास के दोरान आ रहे हैं तो आपको यहाँ पे श्रद्दा लोगों की काफी ज़्यादा भीड देखने को मिल सकती है और दर्शन करने के लिए आपको करीब 4-5 घंटे लाइन बोटिंग जरूर करता है ओमकारिश्वर के सबी घाटों से आपको बोट मिल जाती है शेरिंग बेस पर अगर आप बोटिंग करते हैं तो आपको 4-5 पॉइंट दिखाए जाते हैं जिनमें कावेरी और नर्मदा संगम ओमकारिश्वर मंदिर ओमकारिश्वर डैम और ब्रह हजार रुपए आपको देने होंगे मैं सजेश्ट करूंगा कि आप यहाँ पर जब भी आये बोटिंग का एक्स्प्रियंस जरूर ले बोट के थुरू आपको बहुती सुन्दर मेस्मराइजिंग वीव देखने को मिलेंगे श्री गजानन महाराज संस्थान शेगाउं की और से ओमकारिश्वर में आने वाले श्रदालूओ के लिए विशाल भक्तिनिवास बनाया गया है यहाँ पर आपको साड़े तीन सो से लेकर साड़े नो सो रुपए तक AC 9AC एयर कुलर तीनो टाइप्स के 2,3,4 बेट्स के फेमेली रूम्स मिल जाते हैं और सिंगल परसन के लिए अलग से डॉरमेट्री की सुविधा भी उपलब्ध है जिसमें आप 60 रुपए का चार्ज देकर यहाँ पर च्टे ले सकते हैं साथी इस भक्तिनिवास में प्रसादाले भी बना हुआ है प्रसादाले में आप ब्रेक्वास्ट से लेकर लंच डिनर भी कर सकते हैं 10 र चाना खा सकते हैं और फास्ट फूड इंजोई कर सकते हैं ओमकारिश्वर जोतिरलिंग प्रकरती में विभाजित है ओमकारिश्वर जोतिरलिंग का आदाभाग ओमकारिश्वर में और दूसरा आदाभाग ममलेश्वर में स्तित है संपूर्ण जोतिरलिंग दर्शन के आप ममलेश्वर मंदिर में आकर दर्शन करें तबी ये यात्रा आपकी सफल मानी जाएगी दर्शन हो जाने के बाद जब आप नीचे आएंगे तब आप पहुंच जाएंगे गोमुक गाट पर यहाँ पर गोमुक से निरंतर रूप से पवित्र जल्दारा भैती रहती है आपको यहाँ बहुत ही शांती मिलेगी ठंडी ठंडी हावाओं के साथ कुछ टाइम आप यहाँ पर बढ़िया से स्पेंड कर पाओगे अगर आप पैदल नर्मदा नदी परिक्रमा करना चाते है तो आपको 7-8 किलोमिटर पैदल चलना पड़ेगा और परिक्रमा तै करने में 1.5-2 घंटे का टाइम लग सकता है इस परिक्रमा में आपको बहुत सारे मंदिरों के दर्शन होंगे जिन में से चलते चलते आपको विशाल सीव प्रतीमा के दर्शन होंगे यह प्रतीमा 90 फिट की है गोरी सोमनात मंदिर के दर्शन होंगे इस मंदिर में 6.5 फिट कावेरी संगम के भी दर्शन होंगे यहाँ पर नर्मदा नदी कावेरी नदी के साथ मिल जाती है और आखिर में श्री शिद्धनात मंदिर के दर्शन होंगे ये मंदिर भगवान शिवजी को समर्पित है इन सभी मंदिरों में दर्शन कर आप परिक्रमा पूर्ण कर लेंगे और वापस से जूलापुल तक पहुंच जाएंगे दोस्तो लाश्ट में टोटल बजट की बात करें तो दो दिन के इस ट्रिप में 2500 से 3000 तक आपका ओमकारिश्वर गुमने का खर्च आ सकता है ये आपके ट्रेवल मोड के अकोडिंग कम जादा भी हो सकता है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की ओमकारिश्वर जोतिर लिंग दर्चन की यात्रा आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए साथी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करे और इस वीडियो की रिगाइडिंग आपकी जो भी क्यूरी है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं टेक केर बाई बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्स पर वाचिंग